खबर हनुमानगढ़ के भादरा से है, जहां स्थानीय वार्ड नंबर 38 गोदारा कॉलोनी में शुक्रवार सुबह पशुपालन करने वाली वृद्ध महिला की किसी ने सोने की ताबीजी छीनने के लिए हमला कर गंभीर रूप से घायल कर दिया, जिसकी राजकीय चिकित्सालय में लाते समय रास्ते में मौत हो गई। स्थानीय गोदारा कॉलोनी में मृतका सरबती अपने पति राम सिंह, जिसे सुनाई नहीं देता है, के साथ पशुपालन का काम कर रही थी। भादरा रहते हुए उसे एक वर्ष से अधिक समय हो गया था। उसका एक पुत्र भादरा में व एक पुत्र मूल गांव पटवा में कृषि का काम करता है, जबकि एक पुत्र बैंक में मैनेजर है। पटवा निवासी जगदीश को सुबह मोबाइल से उसकी माता के खून से लथपथ होकर पड़ी होने की सूचना मिली, जिस पर वह अपने पड़ोसी नरेश व भगीरथ को लेकर भादरा गोदारा कॉलोनी में पहुंचा। उसकी माता सरबती घर के आंगन में पड़ी थी, उसकी सांसें चल रही थी, जिसको गाड़ी में डालकर राजकीय चिकित्सालय भादरा लाया गया, जहां पर डॉक्टर ने चेक करने के बाद उसकी माता सरबती को मृत घोषित कर दिया। प्राथमिकी के अनुसार मृतका के गले पर धारदार हथियार के निशान है। कानों में सोने की बाली व गले में सोने की ताबीज हत्यारे ने जबरदस्ती निकाल लिए थे। मृतका के दाहिने कान की बाली तोड़ने समय कान कटा हुआ है। घर में रखे कागजात व रुपए भी नहीं मिले। हिसाब किताब सब मेरी माता के पास था। पिताजी को सुनाई कम देता है। किसी अज्ञात व्यक्ति ने 17 नवंबर की रात्रि को मेरे माता पिता के घर में घुसकर मेरी माता शरबती पर हमला कर चोटें पहुंचाकर हत्या कर दी। भादरा पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। इस घटना के चलते भादरा थानाधिकारी रणबीर सिंह साई, पुलिस उप अधीक्षक नरेंद्र पुनिया, एएसपी सुरेश चंद्र जांगिड़ के साथ जिला पुलिस अधीक्षक अजय सिंह ने घटनास्थल का दौरा कर घटना का निरीक्षण करते हुए जानकारी ली। जिला पुलिस अधीक्षक ने राजकीय चिकित्सालय भादरा में मृतका के शव का भी निरीक्षण किया।